राधे कृष्ण। अभी हम अपने किचन में हैं और हमारे उड़ीसा में जो पश्चिम उड़ीसा के लोग हैं उन सभी को हैप्पी नुआखाई, नुआखाई रो बहुत बहुत जुहार। और जो नॉन उड़िया लोग हैं उनको मैं बता दूं, आज हमारे यहाँ पे नुआखाई सेलिब्रेट होता है। जो हमारे पश्चिम उड़ीसा के लोग हैं वो नुआखाई सेलिब्रेट करते हैं। माँ समलेई के पास भोग लगा के जो नया चावल होता है उसी का प्रसाद बनता है, वो खाते हैं। तो सबको नुआखाई जुहार। तो आज जो राधा रानी के लिए भोग के लिए रेसिपी मैंने चुना है वो दही से बन, बनने वाली एक रेसिपी है। जैसा मैंने कहा था कि राधा रानी जी को मिट्टी के नीचे उगने वाली सब्जी और दही से बनने वाली चीज़ें बहुत पसंद है। तो आज जो सब्ज़ी हम लेकर आए हैं उसका नाम है GOVIND GATTE। ये जो होता है गट्टे का शाही वर्जन होता है। और जो लोग जो जो पहले मैंने दही अरबी सब्जी दिखाई थी, जो हमारी राधा रानी की जो भोग की सीरीज़ की जो दूसरी वीडियो थी दही अरबी, ये उन लोगों के लिए है जो दही अरबी नहीं बना सकते या फिर अरबी उनके पास अवेलेबल नहीं है, ये उनके लोगों के लिए है और वो चाहें तो इसे बना सकते हैं। इसके लिए हमें क्या-क्या सामान लगेगा। यहाँ पर मैंने डेढ़ कप बेसन लिया हुआ है और ये थोड़ा मोटा बेसन है। जो नॉर्मल गट्टे की सब्ज़ी होती है उसमें क्या होता है ना, स्टफिंग नहीं जाती, लेकिन ये जो गोविंद गट्टा है, जैसा मैंने कहा कि एक शाही वर्जन है गट्टे की सब्ज़ी का, तो इसमें क्या करेंगे हम स्टफिंग देंगे। और इसकी खासियत है कि इसमें स्टफिंग जाएगी। और स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पर कुछ लिया हुआ है, खोया लिया हुआ है यहाँ पर मैंने, और ये है खजूर, और ये है काजू, और पिस्ता भी थोड़ा लिया हुआ है, और ये किशमिश, और खोया तो नीचे है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ी सी हरी मिर्च डाल देंगे, ज़्यादा नहीं क्योंकि ये बहुत तीखा है। तो अभी हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं। और चलिए हम अभी गट्टे बनाने की प्रक्रिया शुरू करते हैं। और गट्टे बनाने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप उसमें पानी मत डालिए, सिर्फ दही और घी डाल के बनाइए। आपके गट्टे बहुत सॉफ्ट बनेंगे और बहुत अच्छे बनेंगे। तो इसलिए जब भी आप गट्टा बनाएं बिल्कुल भी पानी का उपयोग मत कीजिए। तो अभी मैंने इसमें एक चम्मच नमक डाल दिया है, छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। और इसमें थोड़ा सा अभी हम डालेंगे अजवाइन। ये अजवाइन का स्वाद जो गट्टे का ओरिजिनल स्वाद होता है वो अजवाइन से ही आता है। तो ये थोड़ा ज़्यादा अजवाइन मैंने यहाँ पे डाला हुआ है। और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा ज़ीरा डालेंगे।
जीरा हम थोड़ा अजवाइन से कम डालेंगे और अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा पाउडर मसाला डालेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच धनिया लिया है। क्योंकि ये बिना प्याज और लहसुन का बनेगा तो हमें ये धनिया उसमें थोड़ा ज़्यादा डालना है। और यहाँ पे मैंने अजवाइन, जीरा, धनिया डाला। अभी यहाँ पर थोड़ी सी मैंने लाल मिर्च डाली है और अभी हमें इसको मिला लेना है। इसमें और कुछ नहीं जाएगा, अभी हम इसको मिला लेंगे। और दो चम्मच हमें इसमें घी देना है क्योंकि हमें उसको मोइन लगाना है। उसके पहले हम क्या करते हैं, उसको थोड़ा मिला लेते हैं। अभी हम उसमें घी देंगे। घी देने के बाद हमें उसको अच्छी तरीके से मोइन लगाना है। जैसा मैंने कहा कि दही और घी से बनाइए, पानी का उपयोग बिल्कुल मत कीजिए। अभी क्या करते हैं, उसको तो अच्छी तरीके से थोड़ा मोइन लगा लेते हैं। अभी ये हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसमें दही डालेंगे। मैंने यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम दही लिया था और उससे उसका सिक्सटी परसेंट मैंने डाल दिया है। अभी इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं और एक अच्छा सा टाइट सा डो उसका बना लेते हैं। ये देखिए, एक अच्छा सा डो हमने बना लिया है और इतना ही सख्त वो रहेगा। अभी हमें क्या करना है, इसको छोटे छोटे इसके बॉल्स बना लेते हैं क्योंकि जो GOVIND GATTE होते हैं वो गोल गोल होते हैं, वो लंबे नहीं होते, वो गोल गोल होते हैं। और जो नॉर्मल जो नॉर्मल होता है गट्टा वो थोड़ा लंबा होता है। क्योंकि हमें इसमें स्टफिंग भरनी है इसलिए हम उसको गोल गोल बनाना है। और थोड़ा लंबा भी मैं बना लूँगी क्योंकि मेरे बेटे को स्टफिंग वाले ये जो गट्टे हैं उसको बिल्कुल पसंद नहीं है, इसके लिए मुझे उसके लिए थोड़ा लंबा भी बनाना पड़ेगा। तो अभी क्या करना है, सारे तो मतलब बॉल्स हमने बना लिए हैं। अभी मैं थोड़ा अपने बच्चे के लिए भी थोड़ा बना लूँ, ये लंबा लंबा उसको बहुत पसंद है। उसके बाद क्या करेंगे, हम इसमें स्टफिंग भरेंगे। अभी देखिए सारे अच्छे तरीके से बन चुके हैं। अभी हमें क्या करना है, इस बॉल के अंदर स्टफिंग भरनी है। इस तरीके से, इस तरीके से आप हाथ में उसको चपटा कर लीजिए और उसके बाद उसके अंदर स्टफिंग भरिए और उसको अच्छी तरीके से बंद कर दीजिए। अच्छी तरीके से अगर बंद नहीं करेंगे तो वो स्टफिंग निकल आएगा, क्योंकि इसके बाद हमें उसको मतलब उसका पोचिंग करना है, उसके बाद उसको फ्राई करना है। तो बहुत सारी प्रोसेस होती है इसको बनाने के लिए, इसलिए उसको अच्छी तरीके से बंद कर दें और फिर हम आगे का प्रोसेस करेंगे। ये देखिए इस तरीके से गोल गोल बॉल बना लें। बॉल आप हिसाब से बनाइए, छोटे बड़े जो बनाना चाहते हैं आप बना सकते हैं। ये देखिए ये एक हो गया और ये दूसरा भी मैं कर रही हूँ। अभी मैं सारे बना लूँ फिर आपको दिखाऊंगी जब हम नेक्स्ट प्रोसेस करेंगे। अभी देखिए पोचिंग के लिए हमने पानी चढ़ा दिया है और अगर अगर कोई प्रोफेशनल से आप पूछेंगे तो आपको ये एक बात बताएंगे कि जब आप गट्टे का डो गूंदें तो उसमें पानी मत दीजिए, दही और घी का इस्तेमाल कीजिए। और जो पोचिंग के लिए जो पानी आप उबालें उसको बिल्कुल बहुत ज़्यादा खौलाइए मत, ऐसे धीमा आंच पर ऐसे बुलबुले जैसे निकल रहे हैं, उसी तरीके से निकले। ये देखिए, ये जो बुलबुले निकल रहे हैं, ये देखिए जो मैंने चढ़ा हुआ है पानी, ये बुलबुले निकल रहे हैं। इसी तरीके से निकले तभी आप उसमें डालेंगे। और फ्लेवर के लिए अभी हम कुछ चीज़ें इसमें डालेंगे। सबसे पहले एक तेज़ पत्ता मैं डालती हूँ, उसके बाद थोड़ा अजवाइन हम डालेंगे और सूखी लाल मिर्च डालेंगे। ये मैंने सूखी लाल मिर्च डाल दी। अभी हम इसमें डालेंगे अजवाइन और उसके बाद हम एक चम्मच शक्कर डालेंगे। हम हर स्टेप में कुछ अलग अलग चीज़ें डालेंगे ताकि गट्टे के अंदर एक अलग अलग टाइप का फ्लेवर हमें आए। और मैंने गट्टे के अंदर जब डो गूंदा उसमें मैंने हींग और धनिया पत्ता या फिर जो कसूरी मेथी है उसको मैंने नहीं डाला, क्योंकि मैं चाहती हूँ गट्टे का स्वाद जो है वो अलग आए, ग्रेवी का स्वाद जो है अलग आए। जितने मसाले मैंने बाकी रखे हैं, धनिया, मिर्ची, अदरक, ये सब हम ग्रेवी में डालेंगे ताकि उसका एक अलग फ्लेवर आए। आप गट्टा खाएं, आप गट्टे को एक अलग फ्लेवर आए, एक स्वाद अलग आए और ग्रेवी का एक अलग स्वाद आए। अभी मैंने सारे डाल दिए हैं बॉल्स। अभी मैं जो तो लंबे लंबे जो बनाए थे थोड़ा सा, उसको मैं अपने बच्चे के लिए बनाए थे क्योंकि उसको ये बिल्कुल पसंद नहीं है स्टफिंग वाले, उसको भी मैं डाल रही हूँ। अभी ये क्या होगा ना, जब धीरे धीरे पकेगा तो मतलब फ्लोटिंग करने लगेगा। फिफ्टी परसेंट पक जाएगा तो अच्छी तरीके से फ्लोट करने लगेगा। उसके बाद हमें दस मिनट और पकाना है, फिर हमें गैस को ऑफ कर लेना है क्योंकि हमें उसके बाद उसको फ्राई करना है। तो अभी क्या करते हैं, इसको अच्छी तरीके से पकने देते हैं। पंद्रह मिनट तक उसको धीमी आंच पे पकने देते हैं। उसके बाद आकर हम उसको बंद कर देंगे गैस को और इसको निकाल लेंगे। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से हो गए हैं और अभी हमें क्या करना है, उसको निकाल लेना है। ये देखिए बहुत अच्छी तरीके से हो गए हैं। ये देखिए, जो थोड़े थोड़े उसके ऊपर बबल दिख रहे हैं, ये मतलब उसकी पहचान है कि अच्छी तरीके से हो गए हैं। अभी हमें क्या करना है, इसको एक प्लेट में निकाल लेना है और फिर उसके बाद हमें इसको फ्राई करना है। तो चलिए अब क्या करते हैं, इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। मैं एक एक करके निकाल लेती हूँ। और जैसा मैंने कहा था, पानी को बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा खौलाना नहीं है, धीरे धीरे करके अभी उसको निकालना है हमें। मैं क्या करती हूँ, पहले सबको निकाल लेती हूँ एक एक करके। उसके बाद ये देखिए, ये जो है अच्छी तरीके से पकने के बाद ही ऐसा आएगा। तो अभी हम क्या करते हैं, उसको निकाल लेते हैं, फिर हम उसको फ्राई करेंगे।
हम उसको एक एक करके फ्राई करेंगे। अभी तेल हमने गरम कर लिया है और उसको अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। अच्छे तरीके से इन सारे गट्टों को फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम उसका मसाला बनाएंगे, पकाएंगे। अभी ये जो छोटे-छोटे मैंने जो लंबे-लंबे रखे थे उसको भी मैं डाल देती हूँ इसके अंदर, एक साथ सारा हो जाए।
अभी देखिए ये अच्छी तरीके से हो गए हैं, हमने इनको अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया है। ये देखिए ये अच्छी तरीके से अब हो गए हैं। अभी हमें इसको निकाल लेना है और उसके बाद हमें इसकी ग्रेवी बनानी है। तो मैं इसको निकाल लेती हूँ एक टिश्यू पेपर पे। और ये देखिए ये वाला भी हो गया है, ये सब के सब अच्छी तरीके से हो गए हैं। अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ। तो चलिए अभी इसकी ग्रेवी बनाते हैं।
ग्रेवी बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक बॉल लेना है और उसमें एक कप दही डाल देना है, क्योंकि इसका जो बेस है वो दही है, क्योंकि इसमें ऑनियन गार्लिक कुछ नहीं जाएगा, जो ग्रेवी बनेगा सिर्फ दही से बनेगा। तो यहाँ पर मैंने एक कप दही लिया है और अभी क्या करना है, हमें इसको अच्छी तरीके से फेंट लेना है ताकि कोई लम्स ना रहे। आप चाहें तो मिक्सी में थोड़ी देर के लिए उसको चला सकते हैं, उसको स्मूथ पेस्ट बना सकते हैं, लेकिन मैं चम्मच से कर रही हूँ, ये हो जाएगा। तो अभी हमें क्या करना है, इसमें थोड़े सूखे मसाले डालने हैं, पाउडर मसाले डालने हैं। सबसे पहले हम इसमें एक छोटा चम्मच हल्दी डालेंगे और हल्दी थोड़ा कम डालेंगे। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे धनिया, क्योंकि धनिया का फ्लेवर हमें चाहिए, बहुत चाहिए, क्योंकि इसका दही के साथ जो धनिया का जो कॉम्बिनेशन होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। अभी मैंने यहाँ पर एक चम्मच और दो चम्मच धनिया उसमें डाल दिया है। और अभी हम यहाँ पे छोटा चम्मच हम उसमें जीरा डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे। अगर आप दो चम्मच धनिया डाल रहे हैं तो एक चम्मच उसमें जीरा डालिए, यही उसका रेशियो होता है हर सब्ज़ी में, क्योंकि थोड़ा कड़वा लगता है। और अभी हमें थोड़ा काला नमक इसमें डालेंगे, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं। अभी हम नमक नहीं डालेंगे, सिर्फ काला नमक डालेंगे और बहुत कम डालेंगे। अभी मैंने हींग डाल दिया इसमें। मैंने गट्टे बनाते वक्त हींग नहीं डाले थे, अभी मैंने हींग डाला है। और क्योंकि जो हींग का फ्लेवर है मैं चाहती हूँ ग्रेवी में आए, और इसलिए मैंने हींग अभी डाला है। और अभी हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा लाल मिर्च, क्योंकि हरी मिर्च जाएगा और सूखी लाल मिर्च भी है, इसलिए हमने उसमें थोड़ा सा लाल मिर्च, अभी पाउडर जो कश्मीरी लाल मिर्च होता है उसको डाल देंगे। और उसके बाद अभी कुछ नहीं जाएगा, इसको हम अच्छी तरीके से दही के साथ जो मसाले हैं उसको अच्छी तरीके से मिला के एक अच्छा सा स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और यही होगा हमारे ग्रेवी का बेस। और थोड़ा हमें तड़का लगाना है, उसके बाद उसको उस मतलब उस तड़का में इस दही को डाल के उसको पकाना है। और यकीन मानिए इसका स्वाद बहुत अच्छा होता है, बहुत अच्छा आता है। अभी क्या करते हैं ना, ये देखिए इसको अच्छी तरीके से मिला लेना है, कोई भी लम्स वगैरह ना रहे, कोई मसाला ऐसा मतलब बिना मिले ना रहे, उसका ध्यान रखिए आप। तो चलिए अब इसको पकाना शुरू करते हैं। देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई गरम कर ली है, उसमें दो बड़े चम्मच तेल दे दिए हैं। अभी एक तेज पत्ता जाएगा और उसके बाद हम उसमें आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे, बहुत कम जीरा डालेंगे क्योंकि हमें इसमें धनिया का फ्लेवर चाहिए, तो बहुत ही कम हम इसमें जीरा डालेंगे।
तो अभी हम क्या करते हैं, इसमें थोड़ी सी अदरक डालेंगे। जैसा मैंने कहा था कि इसमें लहसुन और प्याज का इस्तेमाल नहीं होता, तो हमारी जो ग्रेवी होगी उसमें अदरक जाएगा। ये देखिए, ये मैंने कुटा हुआ थोड़ा सा जो छोटे-छोटे होते हैं कुटी हुई अदरक, उसको मैंने डाल दिया। अभी हरी मिर्च डालेंगे। ये हरी मिर्च बहुत ही ज़्यादा तीखा है, इसलिए मैं बहुत कम डाल रही हूँ। अभी इसको हमें अच्छी तरीके से पकाना है ताकि जो अदरक का जो कच्चापन है वो निकल जाए, ताकि मसाले की जो खुशबू है वो बहुत अच्छी आए, इसलिए हमें उसको अच्छी तरीके से पकाना है। ये अभी अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अभी हमने जो दही का मिश्रण बनाया है अभी उसको, उसको डालेंगे हम इसके अंदर। और डालने के साथ आपको इसको चलाना है, चलाना है, हाथ बिल्कुल आपको बंद नहीं करना है, अच्छी तरीके से इसको पकाना है, क्योंकि अगर आपको हाथ बंद कर लिया तो ये कडल हो जाएगा, इसका छेना बन जाएगा। तो हमें इसका छेना नहीं बनाना है। जब तक इसमें उबाल नहीं आ जाता, गैस आपको हाई में रखना है, उसका फ्लेम हाई में रखना है, क्योंकि उबाल जल्दी आना चाहिए। जब तक उबाल नहीं आ जाता तब तक आपको हाथ नहीं बंद करना चाहिए, उसी तरीके से पकाना चाहिए, वरना इतनी मेहनत सारी बर्बाद हो जाएगी, ये बिल्कुल कडल हो जाएगा। ये देखिए, ये अच्छी तरीके से उबाल आ गया है और अच्छी तरीके से दही पक चुका है, बिल्कुल भी कडल नहीं हुआ। ये देखिए, बिल्कुल भी कडल नहीं हुआ, उसका बहुत अच्छा टेक्सचर आया है। और थोड़ा तेल और दो दही से भी थोड़ा घी निकला हुआ है। ये जो दिख रहा है ये सारा तेल नहीं है, दही से घी निकला हुआ है। तो अभी देखिए, ये देखिए, ये अच्छी तरीके से पक चुका है और बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। दही के पकने की जो खुशबू आती है वो बहुत अच्छी होती है। तो अभी हमें क्या करना है, इसको चलाते चलाते आपने तो पका लिया, अभी थोड़ा पानी हमें इसमें ऐड करना है। और जिस बॉल में हमने मसाले बनाए थे उसी को धो के थोड़ा उसमें पानी डाल देते हैं। और फिर से हमें क्या करना है, उसको चलाते रहना है अच्छी तरीके से। हमने इसमें नमक नहीं डाला है, अभी जो पानी हमने डाला उसमें एक उबाल आ जाए उसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। अभी इसमें देखिए अच्छी तरीके से उबाल आ गया है। तो अभी हम इसमें नमक डाल देते हैं स्वाद अनुसार, जितना आप नमक खाते हैं उतना डालिए। मैंने पहले नहीं डाला था क्योंकि अगर डाल देती तो ये दही फट जाता, वो कडल हो जाता, उसके छेना बन जाता। तो अभी हमें क्या करना है, ये अच्छी तरीके से बन चुका है। जो बॉल्स हमने बना के रखे थे गट्टे के, GOVIND GATTE के जो बॉल्स थे, उसको हम इसके अंदर डाल देते हैं। देखिए हमने उसको उबाला था, वो पक गया था और फ्राई किया था, ये अच्छी तरीके से पके हुए हैं। लेकिन हम चाहते हैं जो सारे मसालों का जो फ्लेवर है ना वो उस गट्टे के अंदर आए, इसी वजह से हमें उसको पकाना है। तकरीबन हमें इसमें 10 मिनट तक पकाना है धीमी आंच तक, ताकि वो जो मसाले का जो एक्सट्रैक्ट है ना ये उसके अंदर आ जाए। ये देखिए, मैं अभी आपको 10 मिनट के बाद दिखा रही हूँ। ये देखिए पानी थोड़ा रिड्यूस हो गया है और ये कितनी अच्छी तरीके से पक चुका है। और अभी वक्त है आखिर में दो चीज़ें डालने की। एक होती है कसूरी मेथी। अभी हम थोड़ा सा कसूरी मेथी लेके उसके
ऊपर डाल देंगे, थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, वरना ये कड़वा हो जाएगा क्योंकि उसमें हम धनिया भी डालेंगे। तो ये धनिया का पत्ता थोड़ा है, इसको डाल देते हैं। जैसा मैंने पहले कहा था कि मैं गट्टे में बहुत कम मसाले डाले थे क्योंकि गट्टे का स्वाद अलग आना चाहिए और इसका स्वाद अलग आना चाहिए। मतलब ऐसा नहीं कि गट्टे का भी जो स्वाद है ग्रेवी का भी वही स्वाद है, अच्छा नहीं लगता ना, दोनों को अलग अलग आना चाहिए। अभी देखिए ये पूरी तरीके से बन के रेडी है। तो चलिए अभी उसकी प्लेटिंग करते हैं। मैं गैस को ऑफ कर लेती हूँ और उसकी प्लेटिंग करते हैं। ये देखिए जो GOVIND GATTE की या फिर शाही गट्टे की सब्ज़ी हमने बनाई है वो बन के तैयार है। और एक गट्टे को मैंने यहाँ पर ऊपर से काट के दिखाया है ताकि वो जो स्टफिंग है आपको दिखे कि कितना नरम है और उसका जो स्टफिंग है वो कैसा है। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी और आप राधा रानी जी के थाली में इसको ज़रूर देंगे। जैसा मैंने कहा कि अगर किसी को अरबी नहीं मिल रही है दही अरबी बनाने के लिए तो ये दही के साथ एक गट्टे की सब्ज़ी बना सकता है। तो खैर ये थी आज की वीडियो। हमारा ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। घर में रहिए, स्वस्थ रहिए, जगन्नाथ जी आपका भला करें। जय जगन्नाथ, राधे कृष्ण।